Hello everyone, welcome back to the channel. जय श्री कृष्णा, राधे राधे। और आप सभी को जय माता दी। कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि सब लोग बहुत अच्छे होंगे और अपने अपने घरों में सेफ़ होंगे, क्योंकि कोविड बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। मैं आप लोगों से डेली वही चीज़ बोल रही हूँ कि प्लीज़ सब लोग घर में रहिए, जितना हो सके घर में रहिए। अगर ज़रूरत हो बहुत ज़्यादा तभी घर से बाहर निकलिए, क्योंकि सारे ही शहरों का ऑलमोस्ट बहुत ज़्यादा बुरा हाल है और मुंबई का तो बहुत ही ज़्यादा बुरा हाल है। हमारे इवन हमारे जो सोसाइटी है, जो हमारी, उसमें बहुत सारे लोगों को कोविड हो चुका है। तो मैं बस यही आप लोगों से कहना चाहूँगी कि सब लोग अपने अपने घर में सेफ़ रहिए, फालतू का कोई घूमिए फिरिए मत, क्योंकि आप लोग सुरक्षित रहेंगे तो मुझे बहुत खुशी होगी। और आज जो है वो तीनों ठाकुर जी का पिंक ड्रेस में श्रृंगार दिखाऊँगी, क्योंकि पिंक ड्रेस में संडे को मैंने श्रृंगार किया था। और कल मुझे किसी ने बोला था कि आपने ग्रीन ड्रेस में क्यों नहीं दिखाया श्रृंगार, क्योंकि उन्होंने मुझसे बोला था एक दो एक दो दिन पहले कि ग्रीन ड्रेस में श्रृंगार दिखाइए। लेकिन ग्रीन ड्रेस में मैंने श्रृंगार अभी आप लोगों के साथ वेडनेसडे वाले दिन ही शेयर किया है। और फ़र्स्ट डे भी केशव ने, लड्डू और माधव ने जो है वो ग्रीन कलर की ड्रेस ही पहनी थी, तो दो दिन तो मैं ग्रीन पहना ही चुकी हूँ, अभी बार बार ग्रीन तो नहीं पहना सकती। और वैसे भी मैंने आप लोगों को कई बार ये चीज़ बताई है कि मैं दिन के हिसाब से जो है वो कलर पहनाती हूँ, इसलिए जो है वो अब जब वेडनेसडे आएगा तभी मैं ग्रीन कलर पहनाऊंगी। बीच में मैं ऐसे कभी नहीं पहनाती। हाँ, कहीं आना जाना होता है या कुछ ऐसे है तो कुछ ऐसा ग्रीन कलर का कपड़ा अगर अच्छा है या बाहर जाने के हिसाब से पहना रही हूँ तो बात अलग की है। अदरवाइज़ मैं जो है वो डे के अकॉर्डिंग ही कलर पहनाती हूँ। तो मैं ग्रीन आप लोग थोड़ा सा जो भी कहा उन्होंने वेट कीजिए, जब वेडनेसडे आएगा तो मैं आपको ग्रीन कलर के ड्रेस में ज़रूर दिखाऊंगी। और इत्र सेवा करने के लिए बहुत सारे लोगों ने मुझे बोला है कि इत्र सेवा कैसे करें वो दिखाइएगा, इत्र से मालिश सॉरी कैसे करें वो दिखाइएगा। तो इत्र से मालिश जो है वो मैं आप लोगों को Navratri के बाद ही बाद ही दिखाऊंगी, क्योंकि अभी आप लोगों को पता है कि बहुत ज़्यादा जो है वो पूजा हो जाती है और बहुत ज़्यादा काम हो जाता है व्रत में, तो इसलिए जो है मैंने सोचा है Navratri के बाद ही मैं सुकून से जो है वो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और केशव के तो मैं पहली बार ही करने जाऊंगी इत्र से मालिश, तो आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूंगी। और ज्वेलरी का कलेक्शन भी मैंने आप लोगों से बोला था कि ज्वेलरी का कलेक्शन दिखाऊंगी, तो वो जितनी भी वीडियोस हैं वो सब की सब जो है वो Navratri के बाद आएंगी। अभी मेरे मन था कि मैं आप लोगों के साथ पूरे नौ दिन का ठाकुर जी का श्रृंगार शेयर करूं, बहुत अच्छा अच्छा श्रृंगार करूं पूरे नौ दिन तक। तो बस मैं जो है वो वही कर रही हूँ और किसी और चीज़ पे उतना ध्यान नहीं दे रही हूँ, सिर्फ मैं श्रृंगार दिखा रही हूँ आप लोगों को डेली का। तो I hope कि आप लोगों को पसंद भी आ रहा होगा और सब लोग बहुत प्यारे प्यारे कमेंट करते हैं, उनके लिए दिल से धन्यवाद, बहुत अच्छा लगता है।
कि आप लोग इतना ज़्यादा प्यार देते हैं, इतने अच्छे अच्छे कमेंट करते हैं, मुझे बहुत खुशी होती है कि हमारा ये जो छोटा सा परिवार है, ये इसमें सब के सब लोग बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, बहुत ही ज़्यादा प्यारे हैं। इवन सब के सब बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हैं मतलब कोई भी ऐसा निगेटिव इंसान मुझे नहीं दिखता है जो ख़राब कमेंट करे आके, निगेटिव कमेंट करे तो सब लोग बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। तो दिल से धन्यवाद आप सबका और प्रभु का। और मैंने बताया था आप लोगों को कि जो है वो मैंने पेंट किया था, पर लड्डू पर पेंट करना रह गया था तो मैंने लड्डू पे पेंट किया। ड्रेस पहनाने के बाद उस पर डॉट डॉट किया था, क्योंकि सब थोड़ा देर सूखने के लिए रख दिया था। और लड्डू माधव जो है वो रेडी हो गए हैं और हम जो है केशव को रेडी करते हैं फटाक से। तो आज जो है मैं केशव को सिल्वर कलर की ज्वेलरी पहनाऊँगी इस पर क्योंकि मैंने हर बारी इस वाली ड्रेस पे जो है वो गोल्डन कलर की ही ज्वेलरी पहनाई है, क्योंकि इसमें ना पिंक और गोल्डन का टच है। लेकिन मैंने सोचा कि चलो ठीक है, थोड़ा सा कुछ अलग करते हैं। और ये मैंने सेट आपको इसलिए दिखाया था क्योंकि इसकी चेन जो है वो बहुत ज़्यादा छोटी है तो मुझे इसमें दो पिन जोड़ने के बाद ही इनको पहनाना पड़ता है, अदरवाइज़ ये इनके आता नहीं है। इस वाले का, इस जो लंबा वाला मैंने अभी पहनाया उसमें मैंने ये भी लंबा नहीं है, चोकर हार ही है, पर इसमें मैंने चेन जो है वो जोड़ ली है। केशव के पास जो कमरबंद है उसमें बहुत लंबी चेन थी तो उसकी चेन जो है वो मैंने जोड़ ली है और ये काफ़ी अच्छा मतलब लंबा हो चुका है। और वो वाला काफ़ी छोटा है, उसमें भी मैंने जोड़ी थी पर वो टूट गई, तो इसलिए वो जो है वो पिन करके मुझे ऐसे पहनाना पड़ता है। और बस अब मैं जो है वो इनके पग बांध दूँगी, तो मैं फटाक से जो है वो आपको पग बना के दिखाती हूँ कि आज इनके कैसे पग बनाएंगे। तो बहुत ही सिंपल सी आज मैं इनके पग बनाने वाली हूँ। पहले मैंने किसी और तरीके से ट्राई किया था बनाने का, वो मैं आप लोगों को ना अगले वाले वीडियो में दिखाऊंगी, मेरे दिमाग में कुछ था तो मैं आप लोगों को अगले वीडियो में बनाऊंगी, इस वाले में नहीं बन पाया है। और ये बहुत ही प्यारे से इनकी झुमकियाँ हैं। काफ़ी सारी ज्वेलरी मैं लेकर आई थी होली से पहले, तो मैंने आप लोगों के साथ बिल्कुल भी शेयर नहीं की हैं वो सब। तो अब सब कुछ जितना भी लाई हूँ ना मैं, वो सब Navratri के बाद मैं आप लोगों को बहुत आराम से दिखाने वाली हूँ। अभी मैं इन सब चीज़ों के बारे में ना सोच रही हूँ कि कुछ और वीडियो शूट करूँ या कुछ भी, या सिर्फ shringar पे ध्यान दे रही हूँ, क्योंकि सुबह में shringar में ही जो है कम से कम एक से डेढ़ घंटा तीनों का shringar करना, फिर पूजा वगैरह, तो मुझे तो करीब दो घंटा लग जाता है अपनी पूजा करना और पूरा सबका shringar करना, सब कुछ बहुत टाइम लग जाता है। उसके बाद वीडियो को एडिटिंग करना, फिर घर के भी काम होते हैं, तो इस टाइम बहुत ज़्यादा बिजी शेड्यूल रह रहा है Navratri के टाइम पे, तो मैं कुछ और वीडियो शूट ही नहीं कर पा रही हूँ। सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को जो है वो shringar दिखा रही हूँ डेली का। तो आप लोग बस थोड़ा सा वेट कीजिए, दो तीन दिन की बात है, उसके बाद मैं थोड़ा सा एक दो दिन का ब्रेक लूँगी, क्योंकि अभी मैं डेली वीडियो डाल रही हूँ। आप लोगों को पता होगा, जो मेरे चैनल पे बराबर देख रहे हैं वीडियोस उनको पता होगा कि मैं हर एक दिन के बाद वीडियो डालती हूँ, बीच में एक दिन का गैप लेती हूँ, जिससे मुझे भी थोड़ा सा रेस्ट मिल पाए। क्योंकि एक दिन मैं सोचती हूँ वीडियो शूट करूँ, अगले दिन मैं वीडियो एडिट करके और उसको पोस्ट करती हूँ। तो इसलिए मैं जो है वो एक दिन का थोड़ा सा गैप लेती हूँ। और ये जो नेक पीस है, ये मेरी माता रानी का हार है, जिसको मैं जो है केशव की पग पे डेकोरेट करने वाली हूँ। तो मैं कभी भी कुछ भी जो है वो ऐसे तिगड़म करके और डेकोरेट कर देती हूँ। कहीं से जो भी मुझे मिल जाता है, जैसे माता रानी का हार है, कभी कृष्ण जी का कुछ है तो मैं कुछ भी करके और ऐसे अलग अलग तरीके से जो है वो डेकोरेट कर देती हूँ। और ये जो है वो मैंने आप लोगों को दिखाई थी एक सिल्वर की कमरबंद जो है, वो मैं इसमें और ऐड कर रही हूँ पग में, क्योंकि मुझे ऊपर की साइड में बहुत सूना सूना सा लग रहा था। और इस कलर के ऊपर फ्लावर जो मेरे पास हैं, रेड या वो सब सूट भी नहीं करते पिंक के ऊपर, इसलिए जो है वो मैंने नहीं लगाए हैं। और केशव का श्रृंगार जो है वो कंप्लीट हो चुका है। और कैसा लग रहा है आप लोगों को ज़रूर बताइएगा। अब मैं आपको पास से जो है वो तीनों के दर्शन करवा देती हूँ और देखिए कि सब लोग कितने ज़्यादा प्यारे लग रहे हैं। और माधव श्रृंगार के बाद माधव बहुत ज़्यादा अच्छे लगने लगे हैं। अच्छे तो वैसे ही बहुत हैं, लेकिन और ज़्यादा प्यारे लगने लगे हैं। मुझे तो बहुत अच्छे लगने लगे हैं। तो मैं सोच रही हूँ कि अब इनका बहुत अच्छे से मैं जो है वो Navratri के बाद श्रृंगार करूँगी। और केशव की झुमकी आपको कैसी लग रही है प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा। ये बहुत दिन की लाई हुई हैं, जबकि मैंने जो है वो ध्यान ही नहीं रखा कितना सामान ऐसे रखा हुआ है और अभी मिल भी नहीं रहा है काफ़ी कुछ, तो मतलब सब इधर उधर हो गया है होली के बाद से, तो इसीलिए मैंने जो है वो आज पहनाया, मुझे मिला तो। और आज का श्रृंगार आप लोगों को कैसा लगा तीनों को आप प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। आप लोगों के कमेंट पढ़ के मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होती है। और I hope कि आप सबको आज का श्रृंगार पसंद आया हो। अगर श्रृंगार पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। मेरे चैनल पे नए हों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो लाती रहूँगी। बहुत अच्छे अच्छे ठाकुर जी का श्रृंगार मैं आप लोगों को दिखाती रहूँगी। और अब मैं मिलती हूँ आपको अपने अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आप सब लोग अपना ख्याल रखिए। जय माता दी।